नमस्कार आप देख रहे हैं वराट 24 नीउस में पूझा संयुक्त किसान मोर्चा निप किसान बिल सहीत किसानी से जुड़े तमाम मामलों के निराकरण एवं केंद्र सरकार के त्वारा संयुक्त किसान मोर्चा राष्टर नितित्र को भेजे गए एक पत्र के आधार पर दिल्ली की सिमाओं के साथ ही समूचे देश सहीत रीवा में 343 दिनों से चल रहे किसान आंदोलन को लखीमपूर खीरी की घटना के सहीत देश की सीमा पर आंदोलन रत लगभग 715 किसानों की शहादत एवं विगत देश से सीडियस विपिन रावत एवं सैन अधिकारियों की सहादत को नमन करते हुए विंद की पूर्वराजधानी रीवा में सितंबर 2020 से चल रहे किसान आंदोलन को विंद की माठी का चरणवंदन करते हुए मोर्चे ने करहिया मंडी के बाद ग्राम बहरा में चल रहे अनिश्चित कालिन धरने को किसान ने ताओं और किसानों मजदूरों आंदोलन के समर्थकों की उपस्तिती में स्थागित कर दिया मोके पर एक दूसरे को मिठाएं खिला कर मिठी का तिलक लगा कर सादगी पूर्ण आपस में गले मिल होसला अफजाई किया मोर्चा के पताधिकारियों ने बताया कि MSP की गैरंटी मुकदमों की वापसी विद्युत कानूनों में सुधार होने तक सरकार से सतर्क रहेंगे तधा स्रम कानूनों में सुधार किसानों की आयत दोगुनी महंगाई सही छेतरी समस्याओं को लेकर आंदोलन जारी रहेगा 15 जन्वरी को दिल्ली में आयोजित मोर्चे की समिक्षा बैठक के बार आगामी रणनीती तयार की जाएगी संयुत किसान मोर्चा रीवा ने आंदोलन की सफलता सहयोग के लिए किसानों, मजदूरों, पत्रकार बंधियों, वकीलों, श्रम संगटों, मीसा बंधियों, स्वतंतरा संग्राम सिनानियों, विपक्षी दलों, व्यापारिक संगटों, समाजिक संगटों, कला प्रेमियों छात्रों, नौजवानों, बस टोक, आटो ओपरेटरों, छोटे व्यावसाईओं, प्रतेक आंदोलन समर्थों को तथा जिला प्रसासन का आभार व्यक्त करते हुए आगे भी सायोग समर्थन की अपेक्षा की गई है। जिनवाद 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 जब तक सूरच चांद रहेगा। रीवा मीडिया जिन्द अबाद, रीवा मीडिया जिन्द अबाद, रीवा मीडिया प्रिंट एलेक्रोनिक जिन्द अबाद, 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 यह लोगों ने पहले से मन बना लिये थे कि जब तक बिलो अपसी नहीं तब तक घरो अपसी नहीं और मेसपी का अधिकाल लेके रहेंगे और साथियों का भी बताना चाहता हूं आपके माद्दम से कि एक महीने बाद यहां पर रीवा की धर्ति पर एक बार पुना सरीक्ट किसान मोर्चा दिल्ली जो है यहां पर विजय दिबस पहले मनाने आने वाला है उसके लिए जो जनकारी क्याई है कि एने दिल्ली के बाडर से हटूके इस तरह से मोधी सरकार ने किसानों की रीड की हड़ी पर यह तीनों काले नुप ανे कानून पठके का वादा करते रहे लेकिन आज तक नहीं दिया हमारे संयुक्त किसान मोर्चा ने अल्टीमेटम दिया कि आप से MSP पर संभैधानिक गारंटी दीजिए उन्होंने एक कमेटी बनाई है जिसमें मुख्य संत्री और हमारे भारती के संयुक्त किसान मोर्चा के नेता संभली थे उन सब किसान नेताओं के संभल अपनी मंसा साथी स्पेश्ट थी कि हम तो मिट्टी बचाने और मिट्टी के उपच बचाने मिट्टी से पलने वाले लोगों को बचाने कि हम लड़ाई लड़ रहे हैं कटि लगा ना लाजमी था और हम तो मिट नमन करते हुए हुए उच्ञानी को बचाइज बचाएंगे सरकार ने हमसे वदा किया है सरकार के वदा का हम सौगत करते हैं लेकिन हम आंदोगला ने स्थाकित किये हैं और हम इसको समाप्त नहीं किये हैं हम सरकार को मौका दिए तीन महीने इंतिजार करेंगे और इसके बाद फिर देखेंगे किस तरह से रणनीत ही बनी आज इस थगित हुआ किसान अंदूलन तो आगे क्या रणनीत ही होगी किस तरह से आज आज आप लोगों सब्मों बैठ कर चर्शा की देख़ए एक वर्स से किसान बिल के विरोध में वो तमाम किसानों के मुद्दों को ले करके देश का किसान लेगी तब आनन फानन में जिस तरह से बिना मत विभाजन के कानून लाया गया उसी तरह प्रधान मंत्री जी ने वापसी की घुषणा किया और उसके बाद के जो हमारे बहुत सारे मुद्डे हैं MSB का मामला हो बिद्धत कानून का मामला हो और छेतरी मुद्धे हैं श्रमिक कानून को ले करके हैं तो जो सरकार का फत्र आया है वो सरकार के फत्र शे राष्टी किसान मोर्चे ने जो है सामच जताते हुए अभी आंदोलन को अस्थगित करने का एलान किया है आज रिवा किसान आंदोलन के 344 दिन पूरे हो चुके हैं हम दिल्ली किसान आंदोलन के निर्देशन पर कार कर रहे हैं वहां की जो गाइड लाइन आई है कि 15 जन्वरी को हम एक साजा बैठक करके आंदोलन की समिच्छा करेंगे और आंदोलन की आगे की रणनीत दें करेंगे तो इस तरह से MSP पर और विद्धित कानूल पर अभी हमारे मामले को अस्थगित किया गया है किस तरह से समर्थन रहा और आंगी क्यारण नीत बनाए आप लोगों हम किसान संगठन से 1984 सी चुड़े और लगातार हमाई देश के सरहद में किसान अंदोलन रत रहे तीन किर्जिये काले कानूनों के वाफ़ी के लिए वह हमाई रिवा के किसानों ने बिल्ली के किसानों ने लामपूर में सतना जिले में और रिवा में लगातार दिल्ली के किसानों के साथ कंदे से कंदे मिला के अंदोलन के जब तक भिल वापसी नहीं तब तक घर वापसी का एलान किया था आज हमारे दिन्री के किसान घर वापसी जा रहे हैं हमारी रिवा के एक है ये किसान भी घर वापसी जा रहे हैं हम सब बिन्रे के किसानों को, सभी किसानों को जिनने सहोग दिया है, मीडिया, अपनी प्रिंट मीडिया, एलेक्ट्रोनिक मीडिया, सभी को धन्रबाद के अपित करते हैं, सहीत किसानों को बिनमसरत धांजली अपित करते हैं, और माननी प्रथान मंतरी जिसे कहते हैं, कि अग हम आप से कहना चाहते हैं किसान बाइओ किसान बन जाये क्यों सरकारें बोट की ताकत जानती है और कुछ नहीं और यही कहेंगे जो किसान उसे टकराएगा वो सत्ना से अड़ जाएगा थम किसान भारत-मा किसान भारत-माद इतर तवाम बड़ी खपरों के लिए देख दो र प्रूश्चार